हरे कृष्णा, Gita Wisdom Series में आप सभी का स्वागत है। गणेश चतुर्थी की आप सबको हार्दिक शुभेच्छा। भारत भर में या विश्व भर में जहाँ पर भी वैदिक सनातन धर्म के फॉलोअर्स हैं, जहाँ पर भी हिंदू समाज के लोग रहते हैं या जो वैदिक सनातन धर्म को मानने वाले लोग हैं, वे सभी लोग आज गणेश चतुर्थी मना रहे हैं, भगवान श्री गणेश का ध्यान कर रहे हैं, देव गणेश जी का। और ख़ास करके दक्षिण भारत में हम जब जाते हैं तो देखते हैं कि विनायक नाम बहुत प्रसिद्ध है और दक्षिण भारत के तमिलनाडु में गणेश जी की उपासना बहुत ही प्रखर रूप से किया जाता है। मलेशिया में भी आप जाओ तो बहुत सारे गणेश जी का मंदिर है, कार्तिकेय का मंदिर है, मुरुगन जी का मंदिर है। और आज ही के दिन अगस्त 22 1639 को विजयनगर का जो राज एम्पायर था, जो राजा थे, उनके एक व्यक्ति ने जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको चेनपट्टनम या मद्रासपट्टनम या चेन्नई शहर का जो पूरा ट्रैक्ट ऑफ लैंड है वो उनको लीज पर दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। और साधारणतः हम देखते हैं कि किस प्रकार से पूरे भारत भर में इस गणेश जी का बहुत बड़ा महोत्सव मनाया जा रहा है। तो हम थोड़ा जानने का प्रयत्न करेंगे कि गणेश जी को किस हिसाब से हमको देखना चाहिए, किस प्रकार उनकी पूजा करनी चाहिए, किस प्रकार उनकी उपासना करनी चाहिए और हम कैसे कर सकते हैं। तो इस पर अगर हम ध्यानपूर्वक सोचने का प्रयत्न करें तो सर्वप्रथम हमें यह समझने की आवश्यकता है कि गणेश अनेक देवताओं में एक देवता है, परंतु वो साधारण देवता नहीं है। तो उनके कुछ क्वालिटीज ऐसे हैं, कुछ गुण इतने महान हैं जिनके बारे में आज हम जानेंगे। सर्वप्रथम वो बहुत बुद्धिमान है, बहुत तेज है और उनकी बुद्धिमान की बुद्धिमत्ता की एक क्षमता हम देख सकते हैं। एक सुंदर लीला है जहाँ पर श्रील वेदव्यास देवताओं के पास जाते हैं और उनको आग्रह करते हैं कि देखिए, मुझे एक ऐसा व्यक्ति चाहिए स्टेनोग्राफर के रूप में कि मैं बोलता रहूँगा श्लोक, उस व्यक्ति को अर्थ भी समझना है और बिना रुके लिखते रहना है। तो देवता लोग और वो भी कहते हैं कि बहुत आशीर्वाद दूँगा, अगर कोई गलती कर दी और रुक गया तो मैं उसे शापित शाप भी दूँगा। तो सब डर जाते हैं, परंतु विनायक जी कहते हैं गणेश जी कि मैं आता हूँ। और गणेश जी इतनी तेजी से लिखना प्रारंभ करते हैं कि वेदव्यास जी विचार करने लगते हैं, अरे मुझे श्वास तो लेने दो भैया, अरे इतनी कैसे होशियार हो आप, ऐसे विचार करने लगे। इसलिए वो ऐसे श्लोक बोलना प्रारंभ करते हैं जो कठिन है समझने में, और फिर थोड़ा समय मिलता था उनको सांस लेने में। तो उन्होंने सभी वैदिक शास्त्रों को लिखा है गणेश जी ने, खास करके महाभारत। और महाभारत में आता है भगवान का गीत भगवत गीता, और भगवत गीता में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण, जिसके बारे में हम जान रहे हैं और जानने का प्रयास कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं इतने महीनों से, तो वो भगवत गीता बेसिकली बोला गया श्रील वेद व्यास द्वारा, परंतु लिखित रूप में कार्य सेवा किया गणेश जी ने। तो इतनी महान सेवा करते हो और बुद्धिमान है। दूसरा उनका है कि वो वरिष्ठों को पालन करते हैं और उनसे बहुत प्रेम करते हैं। उसका उदाहरण इस प्रकार से कि एक बार <clears throat> फल देना था माता पार्वती को, दोनों पुत्रों के बीच कार्तिकेय और हमारे गणेश जी के बीच द्वंद्व होता है और वो विचार करते हैं किसको मिलना चाहिए, तो कहते हैं कि चलो जो इस पूरे विश्व का चक्कर लगाकर प्रदक्षिणा करके पहले आ लौट आएगा उस व्यक्ति को ये फल मिल जाएगा। तो ये कहने के बाद अलग-अलग प्रसंगों में, अलग-अलग पुराणों में, अलग-अलग कथाओं में अलग-अलग इसका दृष्टिकोण है। ये दृष्टांत वैष्णव के सिद्धांतों से आता है। तो वो जब कहा जाता है तो वो कार्तिकेय जी अपने मोर पर बैठकर तेजी से निकल जाते हैं और चूहे के बराबर ही नहीं, चूहा बराबर ही नहीं कर सकता है मोर का। तो इसलिए गणेश जी विचार करते हैं, भगवान पर ध्यान करते हैं, अपने आराध्य दैवत भगवान श्री कृष्ण पर, और उनका ध्यान करते हुए नरसिंह देव और कृष्ण भगवान की ध्यान करते हुए उनको पता चलता है कि माता पिता का प्रदक्षिणा कर दे तो इक्विवेलेंट है। यहाँ पर माता पिता कोई ऑर्डिनरी व्यक्ति नहीं, साधारणता भी माता पिता बहुत ही उनको हमको सम्मान देना चाहिए, उनके प्रति हमको बहुत आदर होना चाहिए, परंतु ये माता पिता कोई ऑर्डिनरी नहीं है। भगवान के गुणात्मक जो अवतार है, तीन गुणों के जो अवतार होते हैं, जो तमोगुण को रिप्रेजेंट करते हैं या तमोगुणी लोगों को जो भक्ति में लगाने का प्रयास करते हैं, शिवजी और भगवान की बहिरंग शक्ति पार्वती, इनके पुत्र है, तो इन ये माता पिता है, तो इनकी प्रदक्षिणा करना इक्विवेलेंट है पूरे जगत की प्रदक्षिणा करने जैसा। तो ये बात समझने की आवश्यकता है। तीसरा है कि सभी प्रकार के विघ्नों को हर देते हैं, विघ्न हरता है। और दक्षिण भारत के एक मुख्य मंदिर में गोपुरम में देखा गया है कि कैसे नरसिंह देव आशीर्वाद दे रहे हैं गणेश जी को। और ब्रह्म संहिता में वर्णन है, यद पाद पल्लव युगम विनिधाय कुंभ, उनका जो चरण है उनके सिर पर है, और उसके कारण क्योंकि नरसिंह देव स्वयं विघ्न हरता है तो उनके आशीर्वाद के कारण गणेश जी भी हमारे भक्ति के सभी विघ्न को हर देते हैं। या जीवन में भौतिक स्तर पर भी हमारी कोई इच्छाएं हो, काम कामनाएं हो, उन सब के ऑब्स्टेकल्स को निकाल देता है। और भक्तों से अपेक्षा है कि भक्त गणेश जी को प्रार्थना करे कि कृष्ण की भक्ति के मार्ग में, कृष्ण को प्राप्त करने के मार्ग में हमारे जो भी बाधाएं हैं उस सबको आप नष्ट कर दो। चौथा है, वो डबल रोल निभाते हैं गणेश जी। गणेश जी के अधिकतर जो उपासक है वो उपासक क्या करते हैं कि भौतिक इच्छाएं, पत्नी, पति, अच्छे संतान, मुझे अच्छी नौकरी मिल जाए, धन मिल जाए, कोविड से मुक्ति, अनेक अनेक प्रकार की प्रार्थनाएं करेंगे। परंतु जो भक्त होते हैं वो गणेश जी को यही प्रार्थना करते हैं कि जो आपकी भक्ति है श्री नरसिंह देव के प्रति, उसका एक बूंद, उस सागर का एक बूंद मुझे प्रदान कीजिए गणेश जी, इससे मेरी पूरी जीवन परफेक्ट हो जाएगी। और पांचवा जो मैं चर्चा करना चाहता हूं वो है कि सभी प्रकार के समस्याओं का समाधान किसी भी परिस्थिति में क्यों ना हो, उसका मार्ग क्या है, वो मार्ग बतलाता है चेतना जब कृष्णमयी हो। तो पूरे शिवजी के परिवार को अगर हम ठीक से जांचें तो हमको पता चलेगा कि हर एक व्यक्ति का कैरियर या वाहन एक दूसरे का दुश्मन है। अर्थात दुर्गा जी का वाहन शेर या सिंह है, शिव जी का वाहन नंदी है, बैल है, तो इन दोनों में कभी जमता नहीं है, एक दूसरे का भोजन है। और फिर हम देखते हैं कि कार्तिकेय, कार्तिकेय का वाहन मोर है और शिव जी के गले में सर्प है, तो ये दोनों का भी एक दूसरे के प्रति द्वेष है। और उसके बाद गले में आ, सर्प है और जो गणेश जी है उनके वाहन है चूहे, तो वो दोनों का भी जमता नहीं है क्योंकि वो सर्प चूहे को खा लेता है। तो फिर भी इतना द्वेष होने के बाद भी ये सभी वाहन जो है, ये सभी लोग वहाँ पर रहते हैं और शांतिपूर्वक क्यों रह पाते हैं? क्योंकि शिव जी सदैव हरि कथा करते हैं और शिव जी सदैव अपने त्रिशूल में बंधा हुआ डमरू को हिलाते हुए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस महामंत्र को जपते हुए कीर्तन करते हुए नटराज है वो नृत्य करते रहते हैं। तो इस इसी कारण से वो पूरा परिवार इतने डिफरेंसेस हो सकते हैं नेचुरली, क्योंकि स्वाभाविक है एक दूसरे के दुश्मन है, परंतु वो साम इतने अच्छे तरीके से फ्रेंडली वे में रह पाते हैं। तो किसी को भी अगर फैमिली में यूनिटी लाना है तो सिंपल तरीका है, शिव जी के परिवार से हम सीख सकते हैं कि हमको कृष्ण भक्त होने की आवश्यकता है। गणेश भी हमको यही बतला रहे। आज ही हमने गोवर्धन इको विलेज में सुंदर, जैसे आप गोवर्धन इको विलेज में एंटर करते हो तो सुंदर गणेश जी का मंदिर है। तो आज एक मंदिर को अच्छे से और अच्छा सुंदर बनाकर आज फिर से स्थापना की गई गणेश जी की, सुंदर मार्बल की विग्रह। जब आप आओगे तो आप देख सकते हो, दर्शन ले सकते हो कोविड के बाद, लॉकडाउन समाप्त होने के बाद। हमने एक सेक्शन पहले प्रथम सेक्शन में देखा कि कैसे भगवान श्री कृष्ण को अर्जुन प्रश्न पूछते हैं और उन प्रश्न के सभी आठ प्रश्नों के उत्तर कृष्ण देते हैं तीसरे और चौथे में, और तीसरे श्लोक में सात प्रश्नों के उत्तर देते हैं और उसके बाद पाँच से आठ के बीच सात जो उनका आठवां प्रश्न है उसका उत्तर देते हैं। अभी नौ से तेरह के बीच रिमेम्बरिंग कृष्णा बाय योग मिश्र भक्ति। योग मिश्र भक्ति का अर्थ है कि व्यक्ति भक्ति प्रिडोमिनेंट है, वो भक्त है, परंतु उसको कुछ सिद्धि प्राप्त करना, योग मार्ग से कार्य करना वो भी अच्छा लगता है, उसके रिजल्ट्स भी उसको उनको चाहिए। तो ऐसे व्यक्ति को कहा, ऐसे मार्ग को कहा जाता है योग मिश्र भक्त और भक्ति, और वो जो पालन करता है उसे योग मिश्र भक्त कहा जाता है। तो कृष्ण को स्मरण करने का अलग-अलग मार्ग बतलाया गया है ये नब्बे श्लोक में। वो कहते हैं कविम, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण सर्वज्ञ है, वो हमारे पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सबको पूर्ण प्रकार से जानते हैं। पुराणम, वो आज भले पाँच हजार वर्ष पूर्व इस भूमि में लीला करने के लिए आए थे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण, परंतु वो पुराणम है, आदिदेव है, सबसे पहले है। फिर अनुशासित्रम, अर्थात वो सबको नियंत्रक है। अनोह अनियमश्यम, अर्थात लघुतम से लघु, छोटे से छोटा बन सकते हो, सर्वस्य धात्रम, सबके मेंटेनर है वो, अचिंत्य इनकंसीवेबल अर्थात जिसके बारे में हम बुद्धि से कितना भी क्यों ना प्रयास करें पूर्ण प्रकार से समझ नहीं पाएँगे। रूपम उनका एक सुंदर फॉर्म है। आदित्य वर्णम उनका हजारों हजारों सूर्यों के जैसे उनका तेज है और वो स्वयं को दर्शन जैसे जैसे सूर्य स्वयं दर्शन देते, हम नहीं कह सकते कि रात के 12 बजे सूर्य हमें दर्शन दो, वैसे भगवान सेल्फ रिवीलिंग है। तमसा परस्थित अर्थात वो भौतिक जगत के जो अंधकार है, अविद्या है, उससे दिव्य है। दसवें श्लोक में षटचक्र योग, तो ये षटचक्र योग जो हमारे प्राण वायु है उसको एक प्रकार से ऊपर लेके आते हुए यज्ञ चक्र पर फोकस करते हुए कैसे हम सिर के मार्ग से ऊपर निकाल सकते हैं और उस मार्ग के बारे में वर्णन किया गया, उसके बारे में 8.9 में भी बताया गया है। और ये भक्त है, ये कोई साधारण वो इम्पर्सनलिस्ट योगी नहीं है जो केवल निर्विशेष निराकार पर फोकस करे, व्यक्ति भक्त है। तो अर्जुना को समझ में नहीं आया कि आज्ञा चक्र क्या होता है और षट चक्र योग प्रैक्टिस कैसे करते हैं। तो उसको एक्सप्लेन, उनको एक्सप्लेन, अर्जुन को एक्सप्लेन करने के लिए ग्यारहवें से लेके तेरहवें श्लोक तक तीन श्लोकों में डिटेल में एक्सप्लेन करते कि षट चक्र योग है क्या। तो षट चक्र योग के रिक्वायरमेंट्स क्या है, क्या क्या जरूरतें हैं। तो पहले कृष्ण कहते हैं कि व्यक्ति को वैराग्य होना चाहिए, उसे कोई आसक्ति नहीं होनी चाहिए, विट राग, इससे आसक्ति नहीं होनी चाहिए। दूसरा सेलिबेसी अर्थात ब्रह्मचार्य। तो आप समझ सकते हैं कि योग अगर क्लियर सेंस में आध्यात्मिक जगत जाने के लिए पालन करना है तो ब्रह्मचार्य एक प्री रिक्वेस्ट है। हम ये कह नहीं कह सकते कि वो ज़रूरत नहीं है, वो रिक्वेस्ट, वो ज़रूरत बहुत बड़ा ज़रूरत है। तीसरा है वेद विध, वेदों के ज्ञानी होने चाहिए और वो सदैव ओम शब्द का उच्चार करते रहना चाहिए। ओम शब्द कृष्ण के इम्पर्सनलिस्ट एस्पेक्ट को बतलाता है। ये हो गया रिक्वायरमेंट। ये पहले दो लाइन में ग्यारहवें श्लोक के, और दूसरे दो लाइन में बतलाते हैं कि इससे आपको प्राप्त क्या होगा। षट चक्र योग से व्यक्ति ब्रह्मन में जा सकता है, निर्विशेष निराकार में जा सकता है, उसकी चेतना जैसी है, या वैकुंठ जा सकता है। और बारहवें श्लोक में बतलाया गया कि मार्ग क्या है, प्रोसेस क्या है। सर्वप्रथम सब प्रकार के अपने दरवाजे बंद कर दो, यानी इंद्रियों को इंद्रिय वस्तु से दूर लाओ। जैसे कछुआ अपने पैरों को अंदर ले लेता है, उसी प्रकार से इंद्रियों से, इंद्रिय वस्तु से अपने इंद्रियों को दूर कर लेना, प्रत्याहार कहा जाता है उसे। फिर मन को हृदय पर फोकस करना, और फिर इस प्रकार से जो हमारे सिर के मार्ग से उस प्राण को बाहर निकालना और भगवान के आश्रय लेना, योग धारणम करते हुए वैकुंठ के गमन के लिए हम जा सकते हैं। तो तेरहवें श्लोक में बतलाते हैं कि हमारा आखिरी गंतव्य स्थान क्या हो सकता है षटचक्र योग का अगर कोई पालन कर रहा है, डेस्टिनेशन क्या है, कहाँ पहुंचेगा वो। तो कहते हैं कि ओम का उच्चार करते हुए व्यक्ति माम अनुस्मरण, मेरा चिंतन करते हुए जो व्यक्ति शरीर छोड़ता है वो निश्चित रूप से परमम गतिम, मेरे आध्यात्मिक जगत को लौटता है।
अब चौदह से सोलहवें श्लोक के बीच पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण बतलाएँगे रिमेम्बरिंग कृष्णा बाय प्योर भक्ति। अभी तक हमने देखा कि पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण को हम योग मिश्र भक्ति से आध्यात्मिक जगत कैसे जा सकते हैं उसके बारे में वर्णन किया। अब शुद्ध भक्ति से क्या प्राप्त हो सकता है उसका वर्णन करेंगे। भक्ति और अन्य मार्गों में क्या है, बाकी मार्गों में जो योग मिश्र भक्ति हुआ, कर्म मिश्र भक्ति हुआ, ज्ञान मिश्र भक्ति हुआ, व्यक्ति को अभी भी अटैचमेंट है अपने एट्रीब्यूट से, अपने कलाओं से, अपने ज्ञान से, अपने योग सिद्धि से। परंतु केवल शुद्ध भक्ति में सेल्फलेस है व्यक्ति, कोई और इच्छा नहीं, केवल कृष्ण की संतुष्टि उनका फोकस है। चौदहवें श्लोक में कहते हैं कि कैसे कृष्ण को केवल भक्ति से हम अटेन कर सकते हैं। अनन्य चेतत सततम यो माम स्मरते नित्य स तस्यहं सुलभ पार्थ नित्ययुक्तस्य योगिनः। बिना कोई रुकावट के या बिना कोई डिविएशन के जो व्यक्ति मेरा निरंतर चिंतन करते हैं, मैं उसके लिए निश्चित रूप से वो मुझे प्राप्त कर सकता है, क्योंकि वो निरंतर मेरी सेवा में एंगेज्ड है। और ये सुलभ है, डिफिकल्ट नहीं है। ये षटचक्र योग वगैरह प्रैक्टिकल है कि आज के युग में हम शहर में रहते हैं, जॉब में जाते हैं, परंतु भक्ति मार्ग, भगवान का नाम जप करना, भगवान के शास्त्रों, लिखे हुए शास्त्रों को पढ़ना, वेदव्यास द्वारा रचित भागवतम का पठन करना या भक्तों के क्लास में बैठना, भगवान की सेवा करना, ये सब प्रैक्टिकल है, ये सब कर सकते हैं। पर ये षटचक्र योग वगैरह प्रैक्टिकल क्यों नहीं है? क्योंकि 99.99 तो इन्फाइनाइट डेसिमल लोग ब्रह्मचार्य का पालन करना बहुत डिफिकल्ट है, और वन में जाके वो सब तपस्या करना और इस प्रकार से प्राण को ऊपर लेके जाना ये बहुत मुश्किल है। अब हमको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रहा है कोविड में, ये वायु प्राण को या प्राण वायु को ऊपर के दिशा में ले जाओ वगैरह वगैरह, ये सब इतना आसान थोड़ी ना है। पंद्रहवें श्लोक में कृष्ण बतलाते हैं कि पुनर्जन्म लेना नहीं पड़ता है भक्तों के लिए, no birth, rebirth for pure devotees. कौन चाहता है इस जगत में पुनः आए? तो अगर कोई व्यक्ति एनालाइज करे तो पीड़ादायक है माता को भी और संतान को भी, परंतु और कोई मार्ग नहीं है, तो उसी मार्ग से इस व्यक्ति इस जगत में आते हैं। परंतु बुद्धिमान व्यक्ति विचार करे तो कृष्ण जो बतलाने वाले पंद्रह श्लोक में, तो उसको बहुत पेसिमिस्टिक नहीं लगेगा इस जगत के बारे में, इनफैक्ट वो रियलिस्टिक लगेगा जब हम ठीक से एनालाइज करें तो। माम उपेत्य पुनर्जन्म दुःखालम शाश्वतम ना पुनरुन्नति महात्मना संसिद्धिम परमं गत। वो कहते हैं कि जो व्यक्ति मुझे प्राप्त करता है पुनः इस जगत में जन्म नहीं लेता, क्योंकि यह जगत अशाश्वतम है और दुख से भरा हुआ है। जिसने इस जगत को बनाया वो व्यक्ति ये कह रहे हैं। तो बिल्कुल ही हमको ये नहीं समझना है कि गीता पेसिमिस्टिक व्यू दे रहा है इस जगत के बारे में। अरे सुख है इस जगत में, आप ऐसे क्यों बतला रहे हो दुख है? हम प्रयास कर सकते हैं, परंतु आप जितना भी प्रयास करोगे इस इस जगत को हम बदल नहीं पाएंगे। अगर गुलाब जामुन एक बड़े से, क्या कहते हैं आप, नमक के खान से लेकर जाओगे आप उसको, तो कितना भी अच्छा गुलाब जामुन क्यों ना बनाए वो नमकीन ही होगा। और व्यक्ति कोयले के खान में काम क्यों ना कर, कर वो अगर वो काम करता हो और कोई भी डिटर्जेंट क्यों ना उपयोग करता हो, उसकी सफ़ेदी रहेगी नहीं कपड़े की, वो खराब ही होने वाला है, काला ही होने वाला है। तो इस जगत में दुख है, परंतु जो महात्मा लोग हैं, जो मेरी भक्ति करते हैं, संसिद्धिम परमम गति, वो व्यक्ति मुझे मेरी सेवा को प्राप्त करता है और पुनः इस जगत में कभी नहीं आता है। तो ये कहने के बाद कि ये भौतिक जगत में पृथ्वी के कॉन्टेक्स्ट में कहा होगा, इस जगत ये टेम्पररी वर्ल्ड है, क्या सब लोगों में ऐसा ही है? तो सोलहवें कृष्ण श्लोक में कृष्ण कहते हैं, अरे भाई ये चौदह लोकों का जो प्लानिटरी सिस्टम है ना, इस सभी प्लानिटरी सिस्टम में सब जगह यही है। कहते हैं अब्रह्मा भुवना लोका पुनरावर्तन अर्जुन माम उपेते तो कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। अरे ब्रह्मलोक से लेकर नीचे तक जितने भी है, ब्रह्मलोक, महारलोक, जनलोक, तपलोक, स्वर्गलोक, भूरलोक, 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 फिर आताल, वीताल, सुताल, तलातल, महातल, रसातल, पातल, ये पूरा फोर्टीन प्लानिटरी सिस्टम में कहीं पर भी व्यक्ति शाश्वत नहीं रह सकता है। परंतु जो भी व्यक्ति मेरा आश्रय लेगा, माम उपेत्य तो कौन्तेय, पुनः इसको इस जगत में बर्थ लेना नहीं पड़ता है, जन्म नहीं लेना पड़ता है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, सुखी होने का मार्ग है कि इस दुख के और ये जन्म मृत्यु के चक्र से अगर हमको बाहर निकलना है तो कृष्ण बतला रहे कि कैसे हमको आश्रय लेना है। तो आज गणेश चतुर्थी है, गणेश जी जहाँ पर भी आप दर्शन करें, उनका आप चिंतन कर रहे हैं तो उनसे प्रार्थना कीजिए, हे गणेश जी आप जैसे भगवान के महान भक्त है, थोड़ा भक्ति जो आप में इतनी भक्ति है मुझे थोड़ा सा वो दे दीजिए ताकि मैं भी आपकी तरह भगवान की सेवा कर पाऊँ। ये साइकोलॉजी होता है भक्तों का। हम देवताओं के एग्जिस्टेंस को मानते नहीं, ऐसा नहीं है। इसलिए वैदिक culture multi level poly monotheism है, या पॉली नहीं मल्टी लेवल मोनोथिज्म है। अर्थात अलग अलग स्तर पर भगवान के विस्तारित रूप से अगर उदाहरण इस प्रकार दिया जाता है कि समझो कोई राजा है और राजा अपने पुत्र को डांटता है और पुत्र अपनी होने वाली पत्नी के साथ चला जाता है और उनसे विवाह करके दूर रहता है उनसे, परंतु राजा को पता है कि गरीब है, इसको कुछ है नहीं, उसके पास व्यवसाय नहीं है, ना उसके पास धन है, तो अपने मंत्री को कहते हैं कि मंत्री आप जाके दोस्ती करो और उसको कहो कि मेरी ये सेवा करो, मैं धन देता हूँ, धन मैं ही दूंगा, कुछ करे ना करे आप देते रहो। तो पहले क्या करते हैं, मंत्री उनको धन देते हैं, मंत्री से वो व्यक्ति ज्वाइन होता है, धीरे धीरे मंत्री पे उसका फोकस आता है, धीरे धीरे मंत्री में उसका ट्रस्ट बढ़ता है। और ट्रस्ट क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि धन आ रहा है, और धन कौन प्रोवाइड कर रहा है? राजा। तो कृष्ण बतलाते हैं, पिछले चैप्टर में हमने देखा कि कैसे देवताओं के प्रति, खास करके वो सेवन चैप्टर के twenty two twenty five verse में जो भी श्रद्धा है वो भी कृष्ण ही प्रदान करते हैं ताकि व्यक्ति एक जगह पर अटैच रहे। So Vedic culture is not exclusively Krishna, it is conclusively Krishna. अर्थात वैदिक सभ्यता में सब जगह केवल कृष्ण नहीं है, परंतु भक्ति का सर्वोच्च अगर समिट किसको चाहिए, भक्ति में रस चाहिए, आनंद चाहिए, और जिस आनंद के हम भूखे हैं तो हमको कृष्ण की ही उपासना करनी होगी, कृष्ण की ही भक्ति करनी होगी, क्योंकि सब लोग कर रहे हैं। ब्रह्मा जी भक्ति कर रहे हैं कृष्ण की, गणेश जी कर रहे हैं, शिव जी कर रहे हैं, पार्वती जी कर रही है, कार्तिकेय कर रहे हैं, सूर्य कर रहे हैं, चंद्र कर रहे हैं, इंद्र कर रहे हैं, कौन से देवी देवता नहीं करते कृष्ण की भक्ति? अगर जब सभी कृष्ण की भक्ति कर रहे हैं, सभी ब्रह्म ऋषि कर रहे हैं, देव ऋषि नारद जी कर रहे हैं, और देवताओं के जो गुरु है बृहस्पति कर रहे हैं, और शुक्राचार्य को भी पता है कि विष्णु से ही सब कुछ प्राप्त होता है। हर व्यक्ति को इस जगत में पता है कि विष्णु आराध्य दैवत है हमारे, और हर गणपति की आरती के अंत में भी हम देखते हैं कि कैसे किस प्रकार से भगवान के नाम की स्तुति होती है। और महाराष्ट्र में तो कम से कम लोग हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन करते हैं, कम से कम तीन बार तो गाते हैं हर गणपति की आरती के बाद। तो हम देखते हैं कि किस प्रकार से गणेश चतुर्थी को अगर आपको रियली बहुत हैप्पी गणेश चतुर्थी बनाना है, वो गणेश है, देवताओं के सुपरिटेंडेंट है, कमांडर इन चीफ है। जब भी समस्या इस जगत में आती है तो देवता इंद्र के पास जाते हैं, इंद्र नहीं सॉल्व कर सकते, कार्तिक है, कार्तिक है नहीं तो गणेश, गणेश से मैटर हैंडल नहीं हो रहा तो ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी फिर शिव जी के पास जाते हैं। इस भौतिक जगत के सभी असुरों का वध शिव जी कर सकते हैं, कर सकते हैं, परंतु वो भगवान विष्णु को बुलाते हैं ताकि लीला हो जाए कुछ और सुंदर लीलाओं का आनंद ले पाए। तो ये पूरा परिवार निरंतर कृष्ण कथा करता है। महेश धाम में निरंतर भगवान श्री कृष्ण की कथाएं चलती है, भागवतम कथा चलता है तो पूरा परिवार बैठकर कथा सुनता है, पार्वती जी, शिव जी, कार्तिकेय जी और हमारे गणेश जी। तो ऐसा परिवार सुखी और समृद्ध रह सकता है। पूरे जगत के ईश्वर है भुवनेश्वर, उनकी पत्नी है भवानी, और गणेश हमारे सभी प्रकार के विघ्न को हर सकते हैं अगर हम उनका आश्रय लें। वो भौतिक इच्छा है, आप पूछोगे तो भौतिक इच्छा आपको दे देंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं, गणेश जी को प्रदान कर सकते हैं, परंतु वो शक्ति भी उनको नरसिंह देव से आती है। इस बात को समझने की आवश्यकता है। कृष्ण जब कहते हैं गीता में अल्पमेधसा, उसका अर्थ यह है कि देवताओं के जो उपासक है वो टेम्पररी बेनिफिट्स के लिए, वो जो आनंद है वो भी शाश्वत नहीं है, और दूसरा जो मिलने वाला है वो भी अनलिमिटेड नहीं है। तो कृष्ण भक्ति करने से जो आपको बेनिफिट्स मिलेगा, इतना बड़ा बेनिफिट किससे मिल सकता है जो फोर्टी फिफ्टींथ और सिक्सटीन श्लोक में बताया कि पुनर्जन्म लेने की आवश्यकता ही नहीं इस जगत में। और ब्रह्मा जी के लोक में जब पूरा पृथ्वी पूरे ब्रह्मांड का डिवास्टेशन हो जाता है, या उस लोक का, तो पूरे ब्रह्मांड का पर्टिकुलर यूनिवर्स का, तो ब्रह्मा जी और उनके जितने भी फॉलोअर्स थे वो कृष्ण का शुद्ध भक्ति करते हुए आध्यात्मिक जगत लौट जाते हैं। तो इसलिए हर देवी देवता अपनी भक्ति करके उनको अल्टीमेटली कृष्ण के धाम ही जाना है। तो हम भी क्यों ना, अगर सभी देवी देवता कृष्ण की भक्ति कर रहे हैं तो क्यों ना हम कृष्ण की भक्ति करें, देवताओं को भी आनंद आएगा, भगवान तो आनंदित होंगे ही, और हम भी अपने जीवन में आनंद का अनुभव कर पाएंगे। इस प्रकार से हम सदैव सुखी रह पाएंगे और दूसरों को भी सुख दे पाएंगे। और सरल मार्ग क्या है इस कलयुग में उस सुख को प्राप्त करने का, कि हम निरंतर हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आगे के सत्र में हम चर्चा करेंगे कि आध्यात्मिक जगत और भौतिक जगत में क्या अंतर है, कृष्ण के पर्सपेक्टिव से, गीता के माध्यम से। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।